नमस्कार श्रीमद वालुमी किये रामायनं अश्टा दशह सर्ग है तो आज अठारहमा सर्ग हम पढ़ने जा रहे हैं जहां पर राजाओं तथा रिष्श शिंग को विदा करके राजा दशरत का रानियों सहित अयोध्या पूरी में आगमन होगा श्री राम भरत लक्ष्मन तथा शत्रुग्न के जन्म संस्कार शील सभावयम सद्गुणों का वढ़न होगा राजा के दर्बार में विश्वामित्र का आगमन होगा और उनका यधा योग्य सत्कार निव्रित्तेतु क्रतवतस्मिन हयमेधे महात्मन प्रति ग्रहिया मरा भागान प्रति जगमुर्य थागतम समाप्त दीक्षा नियमह पत्नीगण समन्वितह प्रविवेश पुरीम राजा सभित्य बलवाह नह यथारहं पूजितास्तेन राग्याच प्रित्विश्वराह मुदिताह प्रय युर्देशान प्रणम्य मुनिपुंगवं तो महामना राजा दर्शत का यग्य समाप्त होने पर देवता लोग अपना अपना भाग ले जैसे आये थे वैसे ही लोटने लगे दीक्षा का नियम समाप्त होने पर राजा अपनी पत्नियों को साथ लेकर सेवक सैनिक और सवारियों सहित पूरी में प्रविश्ट हुए बिन बिन देशों के राजा भी जो उनके यग्य में सम्मिलित होने के लिए आये थे महराज दश्रत द्वारा यथावत सम्मानित हो मुनिवर वशिष्ट तथा रिश्चिश्रिंग को प्रणाम करके तसन्नता पूर्वक अपने अपने देश को चले गए श्रीमताम गचताम तेशाम स्वग्रिहानी पुरात ततह बलानी राज्याम शुभ्रानी प्रहिष्टानी चकाशिरे गतेशु पृत्वीशेशु राजादशु रथः पुनहन प्रविवेश पुरीम श्रीमान पुरस्कृत्य दुजोतमान शांतया प्रययो सार्धम्रिष्य शिंगह सुपूजितह अनुगम्यमानो राज्याच सानुया त्रेन धीमता एवं विश्रिज तान सर्वान राजा संपूण मान सह वास सुखितस्तत्र पुत्रोत्पतिम्विचिंप्रयन आयोध्या पुरी से अपने घर को जाते हुए उन श्रीमान नरेशों के शुभ सैनिक अत्यंत हर्शमग्न होने के कारण बड़ी शोभा पा रहे थे उन राजाओं के विदा हो जाने पर श्रीमान महराज दशरत ने श्रेष्ट ब्राम्वनों को आगी करके अपनी पुरी में प्रवेश किया राजा द्वारा अत्यंत सम्मानित हो रिशिश्रिंग मुनी भी शानता के साथ अपने स्थान को चले गए उस समय सेवकों सहित वुद्धिमान महराज दशरत कुछ दूर तक उनके पीछे पीछे उन्हें पहुँचाने के लिए गए तो इस प्रकार उन सब अतितियों को विदा करके सफल मनोरत हुए राजा दशरत पुत्रोत पत्ति की प्रतीक्षा करते हुए वहां बड़े सुख से रहने लगे एवं विस्रिजतान सरवान राजास संपून मान सहर उवास सुखित स्तत्र पुत्रोत पत्तिम् विचिंतयन ततो यग्ये समाप्तेतु रितू नामशट समात्ययुह। ततश्च द्वादशे मासे चैत्रे नावमिकेति थाउ। नक्षत्रे अधिति दैवत्ये सोच संसेशु पंचसु। ग्रहे शुकर कटे लगने बाग्पता विंदुना सह। प्रूद्यमाने जगनाथम् सर्वलो का नमस्कृतम् कौसल्याजन यद्रामम् दिव्यलक्षण संयुतम् तो यग्य समाप्ति के पश्चात जब छह रितुएं बीत गई तब बारह में मास में चैत्र के शुक्लुपक्ष की नवमी तितिको पुनर वसुनक्षत्रे एवं कर्क लगन में कौशल्याज देवी ने दिव्यलक्षणों से युक्त। सर्व लोक बंदित जगदीश्वर श्री राम को जन्व दिया। उस समय सूर्य मंगल शनी गुरु और शुक्र ये पांचों ग्रह अपने अपने उच्च स्थान में विद्यमान थे। तथा लगन में चंद्रमा के साथ ब्रहस्पति विराजमान थे। विश्णोररधं महाभागं पुत्रमैक्ष्वाकू नंदनं लोहिताक्षं महाबाहं रक्तोष्ठं दुन्दु विस्वनं। कौसल्याशुशुभेतेन पुत्रेनामित ते जसा यथा वरेन देवानामद तेर्वज्रपाणिना। भरतु नाम कैके याम जग्ये सत्य पराक्रमह साक्षाद विश्णोर्चतुर्थ भागह सर्वैही समुधतो गुणैही। अथलक्ष्मन शत्रुग्नव सुमित्रा जनयत सुतव। वीरव सर्वास्ट्र कुशलव। विश्णोरधर्म समन्बितव। वे विश्णोरूप हविश्य याखीर के आधे भाग से प्रकट हुए थे। कौशल्या के महाभाग पुत्र श्रीराम एक्ष्वाक कुल का अनंद बढ़ाने वाले थे। उनके नेत्रों में कुछ-कुछ लालिमा थी। उनके होट लाल भुजाएं बड़ी-बड़ी और स्वर दुन्दुभी के समान गंभीर था। उस अमित तेजस्वी पुत्र से महारानी कौशल्या की बड़ी शोभा हुई ठीक उसी तरह जैसे सुर्श्वेष्ट वज्रपानी इंद्र से देव माता अधिती सुशोभित हुई थी। तदनंतर कहकेई से सत्य पराक्रमी भरत का जन्म हुआ जो साक्षाद भगवान विश्णु के स्वरूप भूत पायस खीर के चतुर्थांश से भी न्यून भाग से प्रकट हुए थे। ये समस्त सद्गुणों से संपन थे। और उसके बाद रानी सुमित्रा ने लक्षमन और शत्रुगन इन दो पुत्रों को जन्म दिया। ये दोनों वीर साक्षाद भगवान विश्णु के अर्ध भाग से संपन और सब प्रकार के अस्त्रों की विद्या में कुशल थे। कुशे जातस्तु भरतो मीन लगने प्रसन धी। सार पे जातव तु समित्री कुली रे अभ्युदिते रव। राग्यह पुत्रा महात्मा नश्चत्वारो जगिरे प्रथा। गुण वन्तो अनुरू पाष्च रुच्या प्रोष्ट पदो पमाह। जगुह कलम्च गंधरवा नन्रितुष्च आपसरू गणा। देव दुन्दु भयो नेदुह। पुश्प व्रिष्टिष्च खापतत। उत्सवष्च महानासीदयो ध्यायाम जना कुलह। रत्याष्च जन संबाधा। नटनर्तक संकुला। गायनैश्च विराविन्यू वादनैश्च तथापरह। विरेजुर्व पुलास्तत्र सरवरत्न समन्मिता। प्रदियाश्च ददव राजा सूत मागधवन्दिना। ब्राम्हनेभ्यो ददव वित्तम गोधना निसह स्रशह। तो भरत सदा प्रसनेचित रहते थे। उनका जन्म पुष्य नक्षत्र तथा मीन लगने में हुआ था। और समित्रा के दोनों पुत्र आशलेशा नक्षत्र और करक लगन में उत्पन हुए थे। उस समय सूर्य अपने उच्छ स्थान में विराजमान थे। राजा दश्रत के ये चारों महामनस्वी पुत्र प्रिथक प्रिथक गुणों से संपन और सुन्दत थे। ये भाद्र पदा नामक चार तारों के समान कांतिमान थे। इनके जन्द के समय गंधर्वों ने मधुर गीत गाए। अपसराओं ने नृत्च किया। देवताओं की दुन्दुभियां बजने लगी। तथा आकाश्ति फूलों की वर्षा होने लेगी। आयोध्या में पहुत बड़ा उत्सब हुआ, मनुश्यों की भारी भीडे कत्र हुई, गलियां और सडकें लोगों से खचा खच भरी थी। बहुत से नट और नर्तक वहां अपनी कलाएं दिखा रहे थे। वहां सब और गाने बजाने वाले तथा दूसरे लोगों की शब् भूंज रहे थे। दिन दुखियों के लिए लुटाए गए सब प्रकार के रत्न वहां विखरे पड़े थे। तो राजा दश्रत ने सूत मागद और बंदी जनों को देने योग्य पुरस्कार दिये तथा ब्रामणों को धन एवं सहस्रों गोधन प्रदान किये। अतित्यय काद शाहं तु नाम कर्म तथा करोत जेश्ठम रामं महात्मानं भरतं के कई सुतं सौमित्रिम लक्ष्वणं मिति शत्रुग्णं परम तथा वशिष्ठः परम प्रीतो नामाने कुरुते तदा ब्राम्हनान भोजया मास पौर जान पदान पि अददद ब्राम्हना नाम च रत्नव घं मलं बहु। ते शाम जन्म किया दिनी सर्व कर्मान्य का रय ते शाम के तुरिव जेश्ठो रामो रतिकरह पितु। बभूव भूयो भूता नाम स्वयंभूर्व समतह सर्वे वेद विदह शुराह सर्वे लोक हिते रताह। तो ग्यारह दिन बीतने पर महराज ने बालखों का नाम करण संसकार किया। उस तमें महर्शी वशिष्ठ ने प्रसनता के साथ सब के नाम रखे। उन्होंने जेश्ठ पुत्र का नाम राम रखा। श्री राम महात्मा परमात्मा थे। और कहके कुमार का नाम भरत तथा सुमित्रा के एक पुत्र का नाम लक्षमन और दूसरे का शत्रुग्न निश्चित किया। राजा ने ब्राम्भनों पुरवासियों तथा जनपदवासियों को भी भोजन कराया। ब्रामणों को बहुत से उज्वल रत्न समूह दान किये महर्शी वशिष्ट ने समय समय पर राजा से उन बालकों के जात कर्म आधि सभी संसकार करवाई थी उन सब में श्री राम चंदर जी जेश्ट होने के कारण साथ ही अपने कुल की किर्थी ध्वजा को फैराने वाली पताका के समान थी वे अपने पिता की प्रसंवता को बढ़ाने का मूल कारण थी सभी भूतों के लिए वे स्वयंभू ब्रह्माजी के समान विशेश प्रिय थे सबको राजा के सभी पुत्र वेदों के विद्वान और शूर्वीर थे सब के सब लोक हितकारी कार्यों में सनलगन रहा करते थे सर्वे ज्ञानो संपन्ना सर्वे समुधिता गुणै तेशाम पे महा तेजा रामह सत्य पराक्रमह इष्टह सर्वस्य लोकस्य शशांकाईव निर्मलह गजसकंधेश्च्व प्रिष्ठेच रथचर्यासु सम्मत धनुर्वेदेच निरत पितुहु शुश्रूशने रत बाल्यात प्रभृति सुस्निग्धों लक्ष्मनों लक्ष्मिवल्धन रामस्य लोक रामस्य भातुर जेश्टस्य नित्यशह सर्वप्रिय करस्तस्य रामस्य पिशरीड तह सभी ज्यानवान और समस्त सद्गुणों से संपन्धेचारों पुत्र उनमें भी सत्य पराक्रमी श्री रामचंदर जी सबसे अधिक तेजस्वी और सब लोगों के इश्कलंग की चंद्रमा के समान शोभा पाते थे उन्होंने हाथी के कंदे और घोड़े की पीठ पर बैचने का तथा रत हौकने की कला में भी सम्मान पूर्ण स्थान प्राप्त कर लिया था वे सदा धन और वेद का भ्यास करते और पिताजी की सेवा में लगी रहते थी लक्ष्मी के वृद्धी करने वाले लक्ष्मन बाले अवस्था से श्री राम चंद्र जी के प्रतियंत अनुराग रखते थे वे अपने बड़े भाई लोका अभिराम श्री राम का सदा ही प्रिय किया करते थे और शरीर से भी उनकी सेवा में ही जुटे रहते थे तो ये बाहर विचरने वाले दूसरे प्राण के ही समान थे मानों पुरिशोत्तम श्री राम को उनके बिना नीद भी नहीं आती थी यदि उनके पास उत्तम भोजन लाया जाता तो श्री राम चेंदर जी उसमें से लक्ष्मन को दिये बिना कभी नहीं खाते थी यदाहि हय मारुढों म्रिगयाम याति राघवा अथैनम प्रिष्ठतो भेती सधनु परिपालयन भरतस्या पिशत्रुगनों लक्ष्मना वरजोहिसह प्राणेहि प्रियतरों नित्यम् तस्य चासी तथा प्रिया सचतुर्भिर महा भागई पुत्रैर दश्रतह प्रियाई ही बभुव परम पीतो देवैरिव पितामहां ते अदा ज्यान संपन्नाह सर्वे समुदिता गुणैही री मन्तह कीर्ति मन्तश्च सर्वज्यादीगदर्शिनह ते शामेवं प्रभावाणाम सर्वेशाम दीत ते जसाम पिता दश्रतो हिष्टो ब्रह्मा लोकाधिपो यथा ते चापि मनुजु व्याघ्या वैदिका ध्ययने रताह पित्री शुश्रूशन रता धनुरुवेदे चनिष्ठिताह अथराजा दश्रतस्तेशाम दारक्रियाम प्रती चिंतयामा सुधरुमा अत्मा सूपाध्यायह सबांधवह तस्य चिंतय मानस्य मंत्रि मध्य महात्मनह अभ्यागच्छन महातेजा विश्वामित्रो महामुनिही तो वे सब बालक जब समझदार हुए तब समस्त सद्गुणों से संपन हो गए वे सभी लज्जाशील यशस्वी सर्वग्य और दूरदर्शी थे ऐसे प्रभाव शाली और अत्यंत तेजस्वी उन सभी पुत्रों की प्राप्ति से राजा दशरत लोकेश्वर ब्रह्मा की भाति सदा बहुत प्रसंद रहने लगे थे वे पुरुष सिंग राजकुमार तत दिन वेदों की स्वाध्याय पिता की सेवा तथा धनुरवेद की अभ्यास में दत्चित रहा करते थे एक दिन धर्मात्मा राजा दशरत पुरोवितों तथा बंदु बानुवों के साथ बैठ कर पुत्रों के विवाह के विशय में विचार कर रहे थे मंत्रियों के बीच में विचार करते हुए उन महामना नरेश के यहां महाते जस्वी महामने विश्वामित्र पधारी सराग्यो दर्शना कांग्षी द्वाराध्यक्षान वाचह शीग्रमाख्यातमाम प्राप्तम कौशिकम गाधिन सुतम तच्षुत्वा वचनं तस्य राग्यो वेश्म प्रद्रुद्रुवुहु संभ्रांतमन सहसर्वे तेन वाकेन चोदिताह। ते गत्वा राजभवनं विश्वा मित्र मृषिम्तदा प्राप्तमा वेदया मासुर् नृपा एक्ष्वा कवे तदा। ते शाम तद्वचनं शुत्वा सपुरोधाह समाहितः प्रत्युजगाम संहिष्टो ब्रह्मान मिववासवः। तो महाराजा दश्रत के यहां जब विश्वा मित्र मुनी पधारे तो राजा से मिलना चाहते थे उन्होंने द्वारपालों से कहा तुम लोग शीगर जाकर महाराज को यह सूचना दो कि कुशिक वन्शी गादी पुत्र विश्वा मित्र आये हैं। तो उनकी यह बात सुनकर वे द्वारपाल दोड़े हुए राजा के दर्वार में गए और वे सब विश्वा मित्र के उस वाक्य से प्रेरित होकर मन ही मन बड़े घवराई भी हुए थे तो राजा के दर्वार में पहुँचकर उन्होंने एक श्वाक कुल नंदन कहा महराज महर्शिव विश्वा मित्र पधारे हैं आपसे मिलना चाहते हैं तो उनकी वह बात सुनकर राजा सावधान हो गए उन्होंने प्रोहित को साथ लेकर बड़े हर्श के साथ उनकी अगवानी की मानो देवराज इंद्र ब्रह्मा जी का स्वागत कर रहे हुए सद्रिष्ट्वा ज्वलितं दीप्ट्या तापसं संशित व्रतं प्रह्रिष्ट वदनो राजा ततो अरग्यं उपहारय सराग्यह प्रति ग्रिह आरग्यं शास्त्र द्रिष्टेन कर्मना कुषलं चाव्ययं चैव पर्य प्रिच्चन राधिपं पुरे कोशे जन्पदे बांधवेशु सुहृत्सुच कुषलं कौशिको राग्यह पर्य प्रिच्चत सुधार्मिकह तो विश्वामित्र जी कठोर वृत्ष का पालन करने वाले तपस्वी थी वे अपने तेज से प्रज्ञुलित घो रहे थे उनका दर्शन करके राजा का मुख प्रसन्टा से खेल उठा और उन्होंने महर्शी को अर्ग निवेधन किया तो राजा का वह अर्ग शास्त्री विदी के अनुसार सीकार करके महर्शी ने उनसे कुशल मंगल पूछी अब धर्मात्ना विश्वामित्र ने क्रमशह राजा के नगर खजाना राज बंदु बांधव तथा मित् कुशल पूछी प्रश्ण किये अपिते सन्नताह सर्वे सामंतरि पवोजिताह देवंच मानुशंचैव कर्मते साध्वनुष्ठितम पशिष्ठम चा समागम्य कुशलम निपुंगव रिशी शितान यथान्यायं महाभाग उवाचह ते सर्वे हृिष्ठमन स्तस्य राग्यो निवेशनम विविशुह पूजितास्तेन निशे दुष्चय थारहतह अथ हृिष्ठमना जाजा विश्वामित्रम महामुनिम् उवाच परमुदारो हृिष्ठस्तमभि पूजयन। तो विश्वामित्र ने राजा दश्रत से पूछा कि राजन आपके राजी की सीमा के निकट रहने वाले शत्रु राजा आपके समक्ष नत्मस्तक तो हैं। आपने उन पर विजय तो प्राप्त की हैं। आपके यज्ययाग आदी देव कर्म और अतिति सत्कार आदी मनुष्य कर्म सब भली भाति संपन्न तो होते हैं। इसके बाद महाभाग मुनिवर विश्वामित्र ने वशिष्ट जी तथा अन्याने रिश्यों से मिलकर उन सब का यथावत कुशल समाचार पूछा। फिर वे सब लोग प्रसन्न चित होकर राजा के दर्बार में गए और उनके द्वारा पूजित हो यथा योग आसनों पर बैठे। तदनंतर प्रसन्न चित परमुदार राजा दशरत ने पुलकित होकर महामन विश्वामित्र की प्रशंसा करते हुए कहा। यथा मृत्य संप्राप्तिर यथा वर्श मनूदके यथा सद्रिश दारेशु पुत्र जन्मा कजस्य वै। प्रणश्टस्य यथा लाभो यथा हर्शो महोदय तथै वागमनम मन्ये स्वागतम ते महामुने। कम्चते परमम कामम करोमे कि मुहर्शितह। पात्र भूतो असिमे ब्रम्हन दुष्ट्या प्राप्तो असिमानद। अध्यमे सफलं जन्म जीवितं चसुझी वितं। यस्माद विप्रेंद्र मद्राक्षम सुप्रभाता निशामम पूर्वं राजर्शिशब्देन तपसाद्योतित प्रभः। ब्रम्हर्शित्व मनुप्राप्तः पूजो असिबहुधामया तदद्भुतं भूद विप्रपवित्रं परमं ममां। तो राजा दश्रत विश्वामित्र से कहते हैं। हे महामुने जैसे किसी मरण धर्मा मनुष्य को अम्रित की प्राप्ती हो जाए। निरजल प्रदेश में पानी बरस जाए। किसी संतान हीन को अपने अनरूप पत्नी के गर्भ से पुत्र प्राप्त हो जाए। खोई होई निधी मिल जाए या किसी महानुत्सव से हर्ष का उदय हो जाए। उसी प्रकार आपका यहां शुभागमन हुआ है ऐसा मैं मानता हूँ। आपका स्वागत है। आपके मन में कौन सी उत्तम कामना है जिसको मैं हर्ष के साथ पूर्ण करू। तो यह ब्रह्मन आप मुझे सब प्रकार की सेवा लेने योग्य उत्तम पात्र हैं मानत। मेरा हो भाग यह है जो आपने यहां तक पधारने का कश्ट उठाया। आज मेरा जन्म सफल और जीवन धन्य हो गया है। मेरी बीती हुई रात सुंदर प्रभात दे गई। जिससे मैंने आज आप ब्राम्हन शुरोमण का दर्शन किया। पूर्वकाल में आप राजर्शी शब्द से उपलक्षित होते थे। फिर तपस्या से अपनी अद्भुत प्रभा को प्रकाशित करके आपने ब्रह्म्हर्शी का पद पाया। अता आप राजर्शी और ब्रह्म्हर्शी दोनों ही रूपों में मेरे पूजनिय हैं। आपका जो यहां मेरे समक्ष शुभागमन हुआ है यह परम पवित्र और अद्भुत है। शुभक्षेत्र गतश्चाहं तवसंदर्शनात प्रभो ब्रुहियत प्राथितं तुभ्यं कार्यमागमन प्रति। इच्छाम्यनु ग्रिहीतो अहं त्वदर्थं परिव्रधये। कार्यस्यनाविमर्शंच गंतुमर्हसी सुव्रत। कर्ताचाहं शेशेण दैवतं ही भवान्ममा ममचायमनु प्राप्तो महानभ्यू दयो द्विजः। तवागमन जह कृच्णो धर्मश्चानु तमो द्विजः। इति हृदय सुखम निशम्य वाक्यम। शुति सुखामात्म वता विनीत मुक्तम। प्रथित गुणयशा गुणयर विशिष्टह परमरिशिह परममजगा महर्शम। पुदश्रत फिर कहते हैं कि हे प्रभो आपके दर्शन से आज मेरा घर तीर्थ हो गया है। मैं अपने आपको पुन्यक्षेत्रों की यात्रा करके आया हुआ मानता हूं। बताईए आप क्या चाहते हैं। आपकी शुभागमन का उद्देश क्या है। उत्तम व्रत का पालन करने वाले हैं महर्शी। मैं चाहता हूं कि आपकी कृपास यानुग्रहीत होकर आपके अभीष्ट मनोरत को जान लूँ। और अपने अभ्यदय के लिए उसकी पूर्ति करूँ। कारिसिद्ध होगा या नहीं ऐसे संशय को अपने मन में स्थान न दीजे। आप जो भी आगया देंगे मैं उसका पूर्ण रूप से पालन करूंगा क्यूंकि सम्मान नहीं आतिति होने के नाते आप मुझ ग्रहस्त के लिए देवता हैं। हे ब्रह्मन आज आपके आगमन से मुझे संपोन धर्मों का उत्तम भल प्राप्त हो गया है। यह मेरे महान अभ्यूदय का अवसर आया है। तो मनस्वी नरेश के कहे हुए यह विनाय युक्त वचन जो हृदाय और कानों को सुख देने वाले थे। उसनकर विच्यात गुण और यश वाले शम दम आदे सत्गुणों से संपन्न महर्शी विश्वामित्र अत्यंत प्रसन हुए। तो इस्तकार श्री वालमी की निर्मितार्श रामायन आदिकावी की बालकांड में आजे 18 सर्ग यहां पूरा होता है। इत्यार्शे श्री मद्रामायने वालमी की यह आदिकावीये बालकांडे अश्टादश सर्गर। ओं श्री सिताराम चंद्राभ्यानमा। अच्छिया चवहां है। कि यहां ही अच्छिया वालमी की यहां है। यहां जखशune की षयगने इसकावांड़।